गुड मॉर्निंग बच्चों। चैप्टर सेवन एट बेदीन और बेलोग जो हम पढ़े थे, उसका आज हम क्वेश्चन आंसर डिस्कशन करेंगे। स्वप्न संपन्न घर का काम सैकड़ों वर्ष पहले कौन करता था? संपन्न घर का काम सैकड़ों वर्ष पहले नौकर लोग करते थे। बचपन में रविंद्रनाथ का देखभाल कौन करता था? बचपन में रविंद्रनाथ का देखभाल नौकर सारे करते थे। रविंद्रनाथ ठाकुर का उपनयन संस्कार किस उम्र में हुआ? रविंद्रनाथ ठाकुर का उपनयन संस्कार बारह वर्ष की उम्र में हुआ। ब्रजेश्वर कौन था? ब्रजेश्वर एक उसका उनका नौकर था। रविंद्रनाथ किस जगह से इंग्लैंड के लिए रवाना हुए? रविंद्रनाथ मुंबई से इंग्लैंड जाने के लिए रवाना हुए। रविंद्रनाथ मुंबई से पुणे जाने वाले जहाज़ से इंग्लैंड के लिए रवाना हुए। रविंद्रनाथ ठाकुर का जन्म कहाँ हुआ? कोलकाता, इलाहाबाद, लखनऊ या दिल्ली? कोलकाता। ईश्वर का स्वभाव कैसा था? चंचल, चतुर, शर्मिल या गंभीर? गंभीर था। ब्रजेश्वर पहले क्या काम करता था? चौकीदारी, गुरुआई, हवलदारी या बेदगिरी? गुरुआई। लेखक का की महफिल में केंद्र कौन था? कैलाश चटर्जी, मोहनदास, कमलदास या कैलाश दास? कैलाश चटर्जी। लेखक को किससे लगाव हो चुका था? रामायण, महाभारत दोनों या समाचार पत्र? दोनों से। देखो, गद्यांश पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। यात्रा के दौरान पिताजी मुझे अंग्रेजी, व्याकरण, बंगला और खगोल विज्ञान पढ़ाते। इस यात्रा में मुझे उनका दूसरा ही रूप देखने को मिला, जबकि जन्मस्थान जोड़संके में उनसे डर लगता था। पर घर लौट कर जब मैं लोगों को यात्रा के किस्से सुनाता तो माँ को गर्व होता। भाई जितें ज्योतिरिंद्र और भाभी को कादम्बरी कविता से जुड़ने में मेरी मदद करते। ज्योतिरिंद्र नाटक लिखते थे और गीत मुझसे लिखवाते थे। नाटक में जब वे गीत गाए जाते तो लोगों यह जानकर आश्चर्य होते कि यह गीत मैंने लिखा है। क्या हुआ बच्चों? यात्रा के दौरान पिताजी लेखक को क्या पढ़ाते थे? यात्रा के दौरान पिताजी लेखक को अंग्रेजी, व्याकरण, बंगला और खगोल विज्ञान पढ़ाते थे। कविता से जुड़ने में लेखक की कौन मदद करता था? उनके भैया ज्योतिरिंद्र और भाभी कादम्बरी। लेखक की माँ का को गर्व क्या होता था कि वो यात्रा के दौरान क्या करते थे वो बताने के बताए तब उनको गर्व होता था। ज्योतिरिंद्र क्या लिखते थे? ज्योतिरिंद्र नाटक लिखते थे। यात्रा में लेखक को क्या दिख, देखने को मिला? यात्रा में लेखक को पिताजी के दूसरे रूप को देखने को मिला। देखो, उचित सब लिखकर रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। धनी घरों में ज़्यादा काम डेस्क ही करते हैं। धनी घरों में ज़्यादा काम नौकर चाकर ही करते हैं। डेस्क पर बिठाकर और बाहर न निकलने की ही हिदायत करते थे। खिड़की पर बिठाकर बाहर ना निकलने की हिदायत करते थे। एक बार डेस्क में सड़क पर पानी आ गया था। एक बार बरसात में सड़क पर पानी आ गया था। स्कूल में डेस्क के बाद भी मेरी पढ़ाई चलती रही। स्कूल में अरुचि के बाद भी मेरी पढ़ाई चलती रही। लेखक अपनी, अपने पिताजी के साथ सबसे पहले डेस्क गए। लेखक अपने पिताजी के साथ सबसे पहले शांति निकेतन गए।